चलिए WakeUpZindagi में अब रुख करते हैं उन खबरों का जो अलग अलग न्यूज़पेपर्स में हेडलाइंस के तौर पर शामिल हुई हैं। तो सबसे पहले खबर लेते हैं नोटबंदी से जुड़ी हुई, क्योंकि एक के बाद एक विपक्ष और सरकार अपने अपने दावे कर रही है नोटबंदी को लेकर, उसकी त्रुटियां गिना रही है, तो कहीं इस चीज के लेकर नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव दोनों ही देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे में दैनिक भास्कर की खबर को लेते हैं। दैनिक भास्कर की खबर, जेटली ने दिए बजट में आयकर छूट बढ़ेगी और टैक्स दरें भी घट सकती हैं। ये अरुण जेटली ने संकेत दिए हैं, वित्त मंत्री अरुण जेटली ने। केंद्र सरकार टैक्स की दरों में कटौती कर सकती है और वित्त मंत्री अरुण जेटली ने खुद इसके अब संकेत दे दिए हैं। जेटली ने कहा है कि नोटबंदी से कालाधन सिस्टम में आएगा तो टैक्स रेवेन्यू बढ़ेगा, इसके अलावा डिजिटल लेन देन भी बढ़ेगा। ज्यादा से ज्यादा लेन देन टैक्स के दायरे में आने के बाद टैक्स रेवेन्यू बढ़ेगा। इससे सरकार प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों टैक्स की दरें कम कर सकती है। इनकम और कॉरपोरेट टैक्स प्रत्यक्ष कर, कर है और सर्विस टैक्स, एक्साइज, वैट इत्यादि अप्रत्यक्ष करों में आते हैं। तो जेटली ने काला धन जमा करने वालों को भी चेतावनी दी है और कहा है कि जांच एजेंसियों की जो पैनी नजर है वो नकद जमा करने वालों पर है और बैंकों में आई नकदी का हिसाब जरूर होगा। तो ये वो खबर है जो दैनिक भास्कर में छपी है। हम आपको बता दें कि कल पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए नोटबंदी को लेकर कुछ चीजें बताई थी जो कि अच्छी नहीं थी। उन्होंने कहा था कि ये सब चीजें जो है वो बहुत नकारात्मक है। उसके बाद अरुण जेटली ने अपने संवाद में कुछ चीज़ें बताई जिनसे कि लोगों को ये हौसला मिले कि जो भी चीज़ें अभी फ़िलहाल हो रही हैं, अगर आम आदमी को कुछ संकट आ रहा है, कुछ जूझ रहा है, नकदी के कष्ट से जूझ रहा है, तो उसके लिए आगे की चीज़ें जो है वो अच्छी हो सकती है। इसके अलावा दैनिक जागरण की खबर को लेते हैं। नोटबंदी से जुड़ी हुई वही खबर है, एक एक नोट पर नज़र, यानी कि अगर कोई भी काला धन जुटा रहा है और बैंक उसमें सहयोग कर रहा है तो ये निर्देश दिए गए हैं कि अब बैंक के एक एक रुपए पर पैनी नजर रहेगी और जो सीसीटीवी कैमरास हैं वो इंस्टॉल किए जाएंगे। काला धन के कारोबारियों को बैंक से लेकर दूसरे कई स्तरों पर मदद की खबरों के बाद बैंकिंग तंत्र अब जाग गया है और रिजर्व बैंक ने एक एक नए नोट की निगरानी करने का निर्देश दिया है। बैंकों के संगठन भारतीय बैंक संघ यानी कि आईबीए ने उन जगहों की जांच विशेष सतर्कता टीम से करवाने का फैसला किया है जहां नए नोटों का जखीरा पकड़ा गया है। हम आपको बता दें कि मंगलवार को आरबीआई की तरफ से ये बैंकों को भेजी सूचना में कहा गया था कि काउंटर पर जमा होने वाले हर नोट की निगरानी का इंतजाम करें और इसके लिए बैंक ब्रांच में सीसीटीवी कैमरा लगाए जाएं। यानी कि अब तमाम जो खबरें आ रही थी कि नए नोट की खेप मिल रही है, ग्रेटर नोएडा की एक खबर थी कि नए नोटों की खेप मिली है, 2000 के कई नोट मिले हैं, तो ऐसे में अब सरकारी तंत्र जो है, जो बैंक का तंत्र है, वो जागा है और बैंकिंग सिस्टम ने ये फैसला किया है कि सीसीटीवी कैमरास इंस्टॉल किए जाए और एक एक पैसे पर नजर रखी जाए कि आखिरकार ये नोटों का जखीरा किस तरह से बैंक के जरिए लोगों तक पहुंच रहा है।
अमर उजाला की खबर लेते हैं। चौदह दशमलव दो पाँच प्रतिशत वेतन बढ़ा और सत्ताईस लाख को फायदा। सूबे के कर्मचारियों और पेंशनरों के नए साल का दोहरा तोहफा है और अखिलेश यादव ने कैबिनेट में राज्य वेतन समिति की सिफारिश मानी है और एक जनवरी 2016 से केंद्र के कर्मचारियों की तरह उनको भी लाभ मिलेगा। यानी कि 27 लाख कर्मचारी और पेंशनर्स को अब केंद्रीय कर्मचारियों की तरह सातवें वेतन आयोग का लाभ मिलेगा। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने अध्यक्षता वाली प्रदेश कैबिनेट ने मंगलवार को राज्य वेतन आयोग की सिफारिशों पर मुहर लगाकर कर्मचारियों और पेंशनर्स को नए साल का दोहरा तोहफा दे दिया है। माना जा सकता है इसे क्योंकि अब चुनाव आने वाले हैं तो अखिलेश सरकार एक के बाद एक ऐसे तोहफे लगातार दे रही है। इतने सारी लोकार्पण अखिलेश सरकार की तरफ से हुए हैं। ऐसे में वेतन जो आयोग है उसका ये इस पर मुहर लगना, 27 लाख का फायदा होना, ये वाकई ही एक बहुत बड़ा तोहफा है। और इसके अलावा जनसत्ता लेते हैं। जनसत्ता में भी वही खबर छपी है नोटबंदी को लेकर रिजर्व बैंक का अधिकारी गिरफ्तार और तमाम ऐसी खबरें आ रही हैं कि बैंक इसमें मिला हुआ है और बैंक के ही कई ऐसे एम्प्लॉयज हैं जो ये सब कर रहे हैं और नोटों का फेरबदल कर रहे हैं। विमुद्रीकरण के बाद से देश भर में छापे मारकर लाखों रुपए की नकदी जब्त करने का दौर अभी भी जारी है और गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु, असम, बंगाल और कर्नाटक में विभिन्न जगहों से 500 और 2000 रुपए की नई करेंसी में लाखों रुपए की नकदी बरामद की गई है। तो चलिए आगे रुख करते हैं खबरों का और बात करते हैं शीतकालीन सत्र की, जो एक भी दिन सुचारू तौर पर नहीं चल पाया है और आज से सदन का शीतकालीन सत्र दोबारा शुरू होगा। संसद में चार दिनों की छुट्टियां थी और उसके बाद नोटबंदी को लेकर नहीं बदले हालात की वजह से आज भी दोनों सदनों में फिर हंगामे के आसार पूरे के पूरे हैं, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। और बीजेपी और कांग्रेस ने मंगलवार रात संसद के दोनों सदनों के सदस्यों को बुधवार से शीतकालीन सत्र की बाकी अवधि में संसद में मौजूद रहने को कहा है। मौजूदा सत्र पर नोटबंदी के मुद्दे की छाया बनी रहेगी और अब तक इस विषय पर चर्चा नहीं हो सकी है। सूत्रों के मुताबिक विपक्षी कांग्रेस को लगता है कि सत्तारूढ़ पक्ष नोटबंदी से लोगों को हो रही परेशानियों से ध्यान हटाने के लिए ऑगस्टा वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर मुद्दे को उठाकर उसके शीर्ष नेताओं पर निशाना साध सकती है। और बुधवार को सुबह संसद की बैठक शुरू होने से पहले विपक्षी दलों के नेता सदन में अपनी रणनीति भी तय करने के लिए बातचीत करेंगे। बीजेपी ने अपने सदस्यों को सदन में मौजूद रहने के लिए व्हिप जारी किया है और प्रधानमंत्री मोदी आज अपने प्रमुख मंत्रियों के साथ बैठक करेंगे, जिसमें सरकार की रणनीति तय की जाएगी। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि सरकार नोटबंदी के विषय पर संसद में चर्चा के लिए तैयार है। उन्होंने एक बार फिर कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों से नोटबंदी पर चर्चा शुरू करने का आग्रह किया है।
और नोटबंदी पर संसद में प्रधानमंत्री मोदी के बयान देने का इंतजार खत्म हो सकता है। केंद्रीय मंत्री वेंकैया नायडू ने बताया कि संसद के शीतकालीन सत्र में आखिरी तीन दिनों में पीएम मौजूद रहेंगे और संसद का सत्र 16 दिसंबर तक चलेगा। अभी तक नोटबंदी के मुद्दे पर विपक्ष पीएम से जवाब की मांग करता रहा है और ऐसा नहीं होने पर अमूमन शीतकालीन सत्र का हर दिन हंगामे की भेंट चढ़ गया है। नोटबंदी को लेकर आम लोगों की मुश्किलें बरकरार हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि पीएम अब सदन में खुद मोर्चा संभाल सकते हैं और जवाब देकर नोटबंदी के मुद्दे पर घिरती सरकार का बचाव पर विपक्ष पर पलटवार कर सकते हैं। और हमारे साथ फोन लाइन पर हमारे संवाददाता अंबुज जुड़ चुके हैं। अंबुज, आपसे जानना चाहेंगे, तीन दिन बाकी हैं, ऐसे ऐसे में तमाम संसद के बाहर की बात करें तो तमाम मंचों पर प्रधानमंत्री भी बोल रहे हैं, विपक्ष भी बोल रहा है, लेकिन संसद के अंदर कोई भी बहस करने को तैयार नहीं है। आज कितना जरूरी है प्रधानमंत्री का इस पूरे मुद्दे पर संसद में कुछ बोलना?
शुरुआत से ही पहले
अंबुज, मेरी आवाज मिल पा रही है?
जी बिल्कुल, आपकी आवाज़ मिल रही है मुझे।
जी अंबुज, ये जानना चाहेंगे, तीन दिन बाकी हैं शीतकालीन सत्र पे और संसद के बाहर की बात करें तो तमाम विपक्ष के नेता भी और सरकार भी इन मुद्दों पर बात कर रही है। प्रधानमंत्री भी अलग अलग रैलियों में संबोधित करते हैं नोटबंदी के ऊपर, लेकिन संसद में बोलने से चूकते हैं। आज कितना जरूरी है उनका बोलना?
जी बिल्कुल, इस सत्र की शुरुआत से ही प्रधानमंत्री के पटल पर बोलने का इंतज़ार किया जा रहा है। जबकि आखिरी की तीन दिन बचे हैं तो ये बात उम्मीद की जा रही है कि प्रधानमंत्री संसद में बोलें। जैसा कि आपने भी बताया कि
तो हमारी आवाज पहुंच नहीं पा रही है किसी तकनीकी खराबी के कारण, लेकिन हम आपको बता दें कि पीएम आज दे सकते हैं अपना भाषण संसद में। और हालांकि पीएम ने एक रैली के दौरान कहा था कि मुझे विपक्ष बोलने नहीं देता है, तो ये सॉरी सॉरी का दौर शायद आज खत्म हो जाए, क्योंकि जिस तरह से विपक्ष कहता है कि सरकार को माफी मांगनी चाहिए इस बयान को लेकर और सरकार कहती है कि विपक्ष को इस बयान को लेकर माफी मांगनी चाहिए, तो शायद आज ये दौर खत्म हो जाए और पीएम मोदी आज नोटबंदी पर कुछ बोले। हालांकि अगस्ता वेस्टलैंड का मामला आज सरकार के पास है विपक्ष को घेरने के लिए। नोटबंदी का आज छत्तीसवां दिन है। नकदी के संकट से जूझ रहे देश का वक्त चंद रुपयों की तलाश में एटीएम और बैंकों के आगे बर्बाद होने पर मजबूर है। सरकार की तमाम कोशिशों और कदमों के बावजूद लोग परेशान हैं। हर आम इंसान ये सोच में डूबा है कि नोटबंदी को आज 35 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन हालात जो कि त्यों दिखाई दे रहे हैं। आज भी देश भर में कई एटीएम्स में सही रूप से कैश नहीं पहुंच पा रहा है, जिससे आम जन परेशान है। हालात तो ये है कि जहाँ देखो वहाँ पर खुले पैसों की समस्या का सामना करना पड़ रहा है। हालाँकि बैंकों के बाहर भीड़ तो कम दिखाई दे रही है, लेकिन एटीएम में सही रूप से कैश नहीं पहुँच पा रहा है, जिससे आम जनता इधर उधर भटकने पर मजबूर है। नोटबंदी के बाद भी भ्रष्टाचार थमने का नाम नहीं ले रहा है, बल्कि आए दिन अखबारों की हेडलाइंस में भ्रष्टाचार की खबरें ही लीड नजर आ रही हैं। नोटबंदी का खास मकसद था काला धन बाहर निकालना, लेकिन काला धन तो बाहर नहीं निकल रहा, बल्कि भ्रष्टाचार जोरों पर बढ़ता जा रहा है। कई जगहों पर काली कमाई सामने आ रही है, रकम करोड़ों में नजर आती है, नोट नए होते हैं, लिहाजा सवाल उठने लगता है कि आम आदमी कहीं जरूरी नकदी पर भ्रष्टाचारियों की नजर काली तो नहीं हो गई है। और नोटबंदी का असर अब रोजमर्रा के जीवन पर भी दिखने लगा है। छोटी छोटी जरूरतों के लिए लोगों को हाथ फैलाने पड़ रहे हैं। नोटबंदी के चलते जहाँ पैसों को लेकर दिक्कत हो रही है, तो वहीं व्यापार और छोटे छोटे उद्योगों पर भी इसका प्रभाव दिखने लगा है। नोटबंदी के एक महीने से ज्यादा हो जाने के बाद भी स्थिति जस की तस है।
नोटबंदी के पैंतीसवें दिन भी लोग पैसों के लिए लाइन में लगे हैं। तीन दिन की छुट्टी के बाद बैंक खुलने के कारण भारी भीड़ उमड़ी है। एटीएम के बाहर भी लोग कतारों में नजर आए। हालाँकि नोट बैन के इतने दिन बाद भी हालात में कोई खास बदलाव नहीं आया है। लोग अब भी पैसों के लिए इधर से उधर बैंकों और एटीएम की दौड़ लगा रहे हैं। बावजूद इसके ज्यादातर लोग खाली हाथ हैं।
पौने आठ बजे के लगभग आया था तो यहाँ पे लाइन बहुत मतलब ज्यादा थी। अभी थोड़ा थोड़ा कम करा है। एटीएम में दोनों मशीन काम नहीं कर रहा है।
दिक्कत तो भाई बंद हो रहा तभी से है, आज को नहीं थोड़ा है। दिक्कत तो शुरू से ही है वो।
साढ़े आठ बजे से लगे हुए हैं लाइन में और दिक्कतें तो आप देख रहे हैं। दिक्कतें हमको थोड़ी ना, दिक्कत तो पूरे देश को हो रही है।
नोटबंदी से उबरने के लिए सरकार तमाम कोशिशें कर रही है। खुद वित्त मंत्री सामने आकर स्थिति के जल्द सामान्य होने की बात कर रहे हैं, लेकिन जमीनी हकीकत सियासी बयानों से मेल खाती नजर नहीं आ रही है। लोग अपने ही पैसों के लिए धक्के खाने को मजबूर हैं, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं है।
दिक्कतें यही हो रही थी कि ढंग से पैसा नहीं दे रहे और अंदर तो अपने आदमियों को खूब पैसा मिल रहा है।
और भीड़ देख रहे हो, लंबी लंबी लाइन लगी है, पाँच हजार पैसा मिल रहा है। मोदी का आदेश है चौबीस हजार का मिल रहा है, पाँच हजार। जनता क्या करेगी?
नोटबंदी का असर अब धीरे धीरे दिखने लगा है। तमाम दिक्कतें भी अब सामने आने लगी हैं। समय के साथ अपने पैसों के लिए लाइन में लगी जनता इस बात की बाट जोड़ रही है कि नोटबंदी पर सरकार की नरमी आखिरकार कब खत्म होगी, कब सरकार को यह महसूस होगा कि उसके जिस फैसले के साथ जनता खड़ी है, अब वही फैसला उसे तकलीफें देने लगा है। Bureau report, APN.
और नोटबंदी के मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा है कि आखिर क्यों बैंक ग्राहकों को चौबीस हजार रुपए देने में भी असमर्थ नजर आ रहा है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा है कि अस्पतालों को पुराने नोट लेने की सीमा क्यों बढ़ाया गई और नोटबंदी को लेकर आज सरकार को सुप्रीम कोर्ट में इन सवालों का जवाब देना है। सवाल नंबर एक, नोटबंदी का फैसला आरबीआई एक्ट छब्बीस दो का उल्लंघन है, जिसमें कहा गया है कि केंद्रीय बोर्ड की मंजूरी से ये किया जा सकता है और किस सीरीज के नोटों को बंद किया जा सकता है। सवाल नंबर दो, नोटबंदी का आठ नवंबर और उसके बाद के नोटिफिकेशन असंवैधानिक है। सवाल नंबर तीन, नोटबंदी संविधान के दिए समानता के अधिकार अनुच्छेद चौदह और व्यापार करने की आजादी से संबंधित अनुच्छेद उन्नीस जैसे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है। सवाल नंबर चार, नोटबंदी के फैसले को बिना तैयारी के साथ लागू किया गया, जबकि ना तो कोई नई करेंसी का सही इंतजाम था और ना ही देश भर में कैश पहुंचाने का। सवाल नंबर पांच, बैंक और एटीएम से पैसा निकालने की सीमा तय करना लोगों के लिए अधिकारों का हनन है। सवाल नंबर छह, जिला सहकारी बैंकों में पुराने नोट जमा करने और नए रुपए निकालने पर रोक सही नहीं है। सवाल नंबर सात, कोई राजनीतिक पार्टी जनहित में याचिका के तहत सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल कर सकती है। और मोदी सरकार के नोटबंदी के फैसले पर कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने एक बार फिर निशाना साधा। राहुल गांधी ने नोट बैन के फैसले को गरीब विरोधी बताया। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने पूंजीपतियों को मदद पहुंचाने के मकसद से इसे लागू किया है, क्योंकि इन पूंजीपतियों ने ही उन्हें सत्ता की कुर्सी तक पहुंचाने में मदद की है।
नोटबंदी पर कांग्रेस ने मोदी सरकार पर पूरी तरह से हल्ला बोल दिया है। संसद से लेकर सड़क तक कांग्रेस ने नोट बैन पर सरकार को घेरने की रणनीति तैयार की है। दादरी के अनाज मंडी पहुँचे कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा कि सरकार कैशलेस सोसाइटी की बात कह रही है, जबकि सच ये है कि नोटबंदी के फैसले से लोग कैशलेस हो गए हैं। राहुल गांधी ने कहा कि उनके पास नोटबंदी को लेकर सरकार की पोल खोलने की तमाम बातें हैं, लेकिन उन्हें संसद में बोलने नहीं दिया जा रहा।
प्रधानमंत्री जानते हैं कि अगर हमें पार्लियामेंट हाउस में, विपक्ष को पार्लियामेंट हाउस में बोलने दिया तो उसका वो जवाब नहीं दे पाएँगे। मेरे पास मेरे पास सब जानकारी है, इसके पीछे क्या था, किस प्रकार से किया गया, और बिल्कुल सही कह रहे हैं चिदम्बरम जी कि इससे बड़ा स्कैम हिंदुस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुआ।
कांग्रेस उपाध्यक्ष ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला बोलते हुए कहा कि पीएम पर पूंजीपतियों की मदद का दबाव है, क्योंकि पूंजीपतियों ने ही उन्हें यहाँ तक पहुँचाया है।
आठ लाख करोड़ रुपया हिंदुस्तान के पांच, दस, पंद्रह, बीस सबसे बड़े उद्योगपतियों ने हिंदुस्तान के बैंकों से ले रखा है, वो उसको वापस नहीं दे रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी उन उद्योगपतियों से आठ लाख रुपए नहीं, आठ लाख करोड़ रुपए नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि उन्हीं उद्योगपतियों ने मोदी जी की मार्केटिंग की है, मोदी जी को वहाँ बैठाया है कुर्सी पे।
तो बैंक को चालू करने के लिए मोदी जी ने आपके जेब में से पैसा निकाला है।
देखिए, कांग्रेस के लोग और राहुल गांधी पूरी तरह एक दुष्प्रचार में लगे हैं कि डिमोनेटाइजेशन पूरी तरह से फ्लॉप स्कीम बता रहे हैं, लेकिन उनको मालूम है कि देश की जनता इसे सफल स्कीम बता रही है और इसमें सहयोग कर रही है।
राहुल गांधी ने मोदी सरकार को गरीब विरोधी बताया। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने ईमानदार लोगों को लाइन में खड़ा कर दिया। 8 नवंबर के ऐलान के साथ ही उन्होंने गरीबों के खिलाफ जंग छेड़ दी। Bureau report, APN.
नकदी से जूझ रहे देश में नोटों के काले खेल पर से महाराष्ट्र के रायगढ़ में उस वक्त पर्दा हटा जब भारी मात्रा में नए नोटों को पकड़ा गया। पकड़े गए लोगों के पास से 14 लाख के नए नोट बरामद हुए हैं। इसके साथ ही नवी मुंबई में भी नए नोटों के साथ ऐसे लोगों के गिरोह का भांडाफोड़ हुआ है जो काले धन को सफेद करने के गोरख धंधे में जुटे थे। नवी मुंबई में पुलिस ने तेईस लाख सत्तर हजार के नोट जब्त किए हैं, जबकि ठाणे में एक करोड़ चार लाख के नए नोट के साथ तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इन गिरफ्तारियों के बाद ये सवाल उठने लगा है कि आखिर इतने बड़े पैमाने पर अगर नए नोट भ्रष्टाचारियों के पास जाएंगे तो फिर नकदी के संकट से जूझ रहे आम आदमी को राहत मिलेगी तो मिलेगी कैसे?
क्राइम ब्रांच को इन्फॉर्मेशन ये मिली कि रेलवे स्टेशन, थाने रेलवे स्टेशन और सिविल हॉस्पिटल के आसपास कुछ लोग पैसा एक्सचेंज करने के लिए आने वाले हैं। तो इसके अनुसार थाने क्राइम ब्रांच के यूनिट नंबर एक के सीनियर पीआई नितिन ठाकरे और उनके पूरी टीम ने जो है यहाँ पे एक एक ट्रैप बिछाया था और उसके ट्रैप के दरमियान तीन लोग जो है ये जो है संशयास्पद परिस्थिति में वहाँ कैश के साथ हमको घूमते हुए मिल गए। उनके पास इंक्वायरी करते हुए हमको एक करोड़ और चालीस हजार रुपये इतने की नई कैश, सभी कैश जो है दो हजार रुपये की करेंसी में मिली है।
और नोटबंदी के बाद से केंद्र सरकार ऑनलाइन पेमेंट और ई वॉलेट के इस्तेमाल पर जोर दे रही है, लेकिन तकनीक के दौर में आपका ई वॉलेट भी सुरक्षित नहीं है। साइबर क्राइम करने वालों की नजर आपके बटुए पर है। डरिए मत, कानपुर की ये खबर देखिए और समझदारी दिखाइए।
ये हैं उपहार टेलकम। इन्हें ऐसा उपहार मिला है जिसे आप अपनी दुकानों और घरों से हमेशा दूर रखना चाहेंगे। नोटबंदी के दौर में इसके भुक्तभोगी बने हैं कानपुर के मोबाइल दुकानदार लालजी, जिन्होंने दो चार रुपए कमाने के लिए पेटीएम की सुविधा ली, लेकिन 20 दिनों में ही इनके पेटीएम बटुए से 8000 रुपए ऐसे गायब हुए जैसे गधे के सिर से सींग। लालजी ने पेटीएम के मुलाजिम से शिकायत भी की, लेकिन पेटीएम ई वॉलेट से गायब रुपया अब तलक अवतरित नहीं हुआ। इनकी आंखों में उम्मीद की किरण है, नहीं मिलेगा तो मुकदमा करेंगे। वैसे भी जब तक सांस है तब तक आस है।
ग्यारह तारीख को हमारा सुबह दो सौ रुपये ट्रांसफर होने के बाद बयासी सौ छियासी रुपये मेरे अकाउंट में था पेटीएम के वॉलेट में। और शाम को हम देख रहे हैं तो जीरो बैलेंस हो गया। एक जिन्होंने हमें कस्टमर बुलाया बनाया था उनको बुलाया तो उन्होंने अपना आठ रुपए ट्रांसफर किया तो आठ का आठ रुपए ही दिखा रहा। और दो दिन हो गए उस पर न कोई सुनने वाला न कोई बताने वाला कि क्या हो गया कहाँ हो गया, यहाँ तो नींद नहीं आ रही।
लालजी के साथ जो बीती है उससे कानपुर जिले में क्राइम पर लगाम लगाने वाले भी अचंभित हैं। जिले के एसपी क्राइम जितेंद्र कुमार श्रीवास्तव फिलहाल लालजी की दुखती रग पर मरहम तो नहीं लगा सके, अलबत्ता उन्होंने साइबर क्राइम एक्सपर्ट के तौर पर जरूरी सलाह जरूर दी है। मसलन कोई मैग्नेट डिवाइस से आपकी प्लास्टिक मनी का डेटा चुराकर आपको कर सकता है कंगाल।
आप स्वाइप अपने हाथ से स्वयं करें, दूसरे को अपना कार्ड ना दें। ये भी विगत में देखा गया है कि उसकी शर्ट के नीचे या कोट के नीचे एक मैग्नेटिक स्ट्रिप लगी होती है, वो कुछ नहीं होता, डाटा रीडर होता है। वो आपके कार्ड को ऐसे पकड़ते हैं, वो डाटा रीड कर लेते हैं। उससे बचने के लिए आवश्यक है आपको स्वयं स्वाइप करना होगा।
लालजी को जो अनचाहा उपहार मिला है वो उनकी कमाई पर डाका डाल गया। पता नहीं पेटीएम उनका हक कब वापस करेगा या वो साइबर ठगी का शिकार हो गए। फिलहाल पुलिस और पेटीएम ही इसका हल निकाल सकेंगे, लेकिन आप अलर्ट रहिए, नहीं तो सेकंडों में मनी ट्रांसफर के चक्कर में हो जाएँगे without money. Shiv Sharma, APN, Kanpur.
और पैसे की किल्लत नोटबंदी एक महीना बाद भी लोगों को रुला रही है। खासकर ग्रामीण इस दिक्कत से ज्यादा परेशान है। ग्रामीणों को अपनी फसलें बोनी हैं, लेकिन पिछले कई दिनों से बैंकों में पैसे ना होने के कारण ग्रामीणों का गुस्सा फूट रहा है। अब ग्रामीणों का सब्र जवाब दे गया है और उन्होंने हाईवे जाम करना शुरू कर दिया है। ताजा मामला मेरठ में सामने आया है, जहां मेरठ करनाल हाईवे पर आज पूरे नानू गांव के लोगों ने इकट्ठा होकर हाईवे को जाम कर दिया। इस दौरान गांव की औरतें भी मौजूद थीं। ग्रामीणों का आरोप है कि उनके जिला सहकारी बैंक में पिछले कई दिनों से पैसे नहीं है, जिससे पहले भी इसी तरह की समस्या लगातार बनी हुई है। ग्रामीणों का आरोप है कि बैंक कर्मी कुछ चुनिंदा लोगों को पैसा ब्लैक में व्हाइट कर देते हैं। ऐसे में ग्रामीणों को पैसा नहीं मिल पाता। जाम की वजह से घंटों तक लोग जाम से जूझते रहे। मौके पर पहुंची पुलिस ने किसी तरह लोगों को समझा बुझाकर जाम खुलवाया।
चार लाख रुपए आ रहे पंद्रह बीस आदमी को देखे और फिर बाकी को जाओ खत्म हो गया।
बनूंगा तो मील चलाओ। जाम जब तक लग रहा है जब तक जो है गवर्नमेंट हमारे खाते में पैसा नहीं भेजने हमारे फसल सूख रही, गेहूं नहीं बुए, एक एक पैसे से परेशान है। तो मतलब मजबूरी में जाम लगाना पड़ रहा हमें तो। किसानों के लिए पैसा भी मोदी ने भेज दिया, फिर भी हमारे बैंक में एक चवन्नी नहीं आ रही, बारह दिन हो लिए बताओ।
आज ग्रेनो मेट्रो के दूसरे कॉरिडोर समेत 11 परियोजनाओं का सीएम अखिलेश यादव लोकार्पण करेंगे।
नौ स्टेशन वाला ये कॉरिडोर सेक्टर इकहत्तर से नॉलेज पार्क तक जाएगा, जिसमें सात स्टेशन ग्रेटर नोएडा और दो स्टेशन नोएडा से बनाए जाएँगे। इस कॉरिडोर के पूरा होने के बाद एक दिन की में एक लाख से ज्यादा लोग इस रूट पर सफर कर सकेंगे। हालाँकि दिसंबर 2017 तक ग्रेटर नोएडा से नोएडा के लिए एक्वा लाइन खोल दिया जाएगा। मुख्य बोटेनिकल गार्डन से दिल्ली कालिंदी कुंज तक मेट्रो का ट्रायल होगा। Noida cricket stadium, Noida sector इकहत्तर से ग्रेटर नोएडा नॉलेज पार्क तक मेट्रो लाइन का लोकार्पण समेत शहर में बने नए एलिवेटेड रोड और अंडरपास का भी लोकार्पण होगा। नोएडा सेक्टर 21 ए स्थित स्टेडियम में लाइव लोकार्पण कार्यक्रम होगा। सीएम अखिलेश यादव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आज शिलान्यास करेंगे। और इसी खबर पर हमारे साथ अनामिका जुड़ चुकी है, हमारे संवाददाता लाइव। अनामिका, आज नोएडा वालों को विशेष तोहफे मिलने वाले हैं, लेकिन अखिलेश यादव एक बार फिर से अंधविश्वास के चलते नोएडा नहीं आएँगे लोकार्पण के लिए।
जी बिल्कुल। देखिए तमन्ना, आज नोएडा को बहुत बड़े तोहफे मिलने वाले हैं। अगर देखा जाए तो 27 योजनाएँ ऐसी हैं जिसमें से 11 योजनाएँ ऐसी हैं जिनका आज लोकार्पण किया जाएगा, बाकी का शिलान्यास किया जाएगा। स्पोर्ट्स स्टेडियम से लेकर के नारी निकेतन और नए थाना भवन से लेकर के बहुत सारी ऐसी योजनाएँ हैं जो आज तोहफे के रूप में मुख्यमंत्री अखिलेश यादव लखनऊ बैठकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नोएडा को देने वाले हैं। हैरानी इस बात की है कि आज अगर बात की जाए तो पाँच साल का जो कार्यकाल है अखिलेश यादव का वो खत्म होने वाला है और इन पाँच सालों में बहुत सारे ऐसे मौके आए हैं जब अखिलेश यादव ने नोएडा को सौगात दी है। कई बार ऐसे बड़े मामले भी हुए जहां पर ये उम्मीद की गई कि अखिलेश यादव नोएडा जाएंगे, लेकिन पाँच साल में कभी भी मुख्यमंत्री अखिलेश यादव वहां पर नहीं गए। हालांकि भले ही उनके मंत्री सफाई जरूर देते हों, लेकिन इतना जरूर है कि अखिलेश यादव का जो अंधविश्वास है कि जो अभी मुख्यमंत्री नोएडा जाते हैं उनकी सरकार नहीं बन पाती है, ये सरकार गिर जाती है, इस अंधविश्वास के चलते ही आज भी मुख्यमंत्री लखनऊ में जो उनका आवास है फाइव के डी पाँच कालिदास आवास है, वहां से वो सत्ताईस परियोजनाओं का तोहफा देने वाले हैं नोएडा को। जाहिर तौर पर बड़ी योजनाएं हैं और करोड़ों अगर बात की जाए तो चुनाव से पहले कम से कम मुख्यमंत्री नोएडा को बड़ी सौगातें देने जा रहे हैं, लेकिन लखनऊ से दे रहे हैं, ये बड़ी बात है।
जी अनामिका, नौ स्टेशन वाले कॉरिडोर का लोकार्पण होगा, अंडरपास का लोकार्पण होगा, आम जनता के लिए ये सुविधाएं कब शुरू हो सकेंगी व्यवहारिक तौर पर?
देखिए तमन्ना, अगर बात की जाए तो 27 योजनाओं का की सौगात दे तो रहे हैं मुख्यमंत्री अखिलेश यादव, लेकिन इसमें से कई योजनाएं ऐसी हैं जिनके काम पूरा होने में अभी संशय बना हुआ है, क्योंकि कई योजनाओं का शिलान्यास करेंगे आज मुख्यमंत्री अखिलेश यादव। शिलान्यास के बाद एक टाइम पीरियड निर्धारित किया जाएगा कि इतने समय में काम पूरा होगा। तो आ, सिर्फ सत्ताईस योजनाओं की अगर बात की जाए तो कुछ ही योजनाएं ऐसी हैं जो बहुत जल्द ज़मीन पर दिखाई देंगी, लेकिन बहुत सारी योजनाएं ऐसी हैं जिसके लिए आम जनता को कम से कम इस्तेमाल के लिए लंबे समय का इंतजार करना होगा। क्योंकि हमने ये भी देखा है कि फिर चाहे वो आगरा एक्सप्रेस वे हो, फिर चाहे वो लखनऊ मेट्रो हो, योजनाएं ऐसी रही हैं जिनका उद्घाटन तो कर दिया गया है लेकिन आम जनता के लिए नहीं खोला गया है क्योंकि काम पूरा नहीं हुआ। कुछ ऐसा ही नोएडा की योजनाओं के साथ भी होगा, दिखाई देगा।
और दिखाई दे रहा है, जहां पे कुछ ही योजनाएं ऐसी हैं जो ज़मीन पर उतर पाई हैं, बहुत सारी योजनाएं ऐसी हैं जिन पर काम होना भी बाकी है और काम पूरा होने में काफ़ी वक्त लगेगा। तमन्ना।
तो अनामिका, ये माना जाए कुल मिला के कि ये सब इलेक्शंस के लिए हो रहा है, क्योंकि आम जनता को तो इससे अभी तक तो हाल फिलहाल में कोई सुविधा नहीं मिलेगी।
अब बिल्कुल देखिए, सीधे तौर पर मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जैसे विकास पुरुष के रूप में और क्लीन इमेज के साथ चुनाव में जाना चाहते हैं। और आपने ये भी देखा होगा कि मुख्यमंत्री अखिलेश यादव विवादों से बचते हुए हर बहस को विकास की ओर मोड़ देते हैं। तो कहीं ना कहीं प्रयास यही है उनका कि चुनाव से पहले जो वादे किए गए थे या जो तोहफों की बात मुख्यमंत्री अखिलेश कहते हैं या फिर विकास के रास्ते जो सत्ता के शिखर पर पहुंचने का जो प्रयास रहता है मुख्यमंत्री का, वो कम से कम चुनाव से पहले ज़रूर दिखाई दे रहा है। जहाँ पे अगर बात की जाए तो फिर चाहे वो मेट्रो हो, फिर चाहे वो गोमती रिवर फ्रंट हो, फिर चाहे वो आगरा एक्सप्रेस हो, या फिर नोएडा को लेकर के आज सौगातें दी जा रही हो, या फिर 20 दिसंबर को जो मुख्यमंत्री अखिलेश यादव IT city और तमाम योजनाओं का उद्घाटन करने वाले, शिलान्यास करने वाले हैं, चुनाव से पहले ताबड़तोड़ जो तोहफे दिए जा रहे हैं प्रदेश को, जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं चुनाव को देख करके ही दिए जा रहे हैं। और प्रयास यही है मुख्यमंत्री अखिलेश यादव का कि कम से कम जब भी वो चुनाव में जाएं रैली करने के लिए या फिर लोगों को संबोधित करने के लिए, तो उनके पास गिनवाने के लिए ढेरों काम हो जो उन्होंने प्रदेश को समर्पित किए हैं। तो जाहिर तौर पर चुनाव को देखते हुए ये तमाम काम किए जा रहे हैं प्रदेश की जनता को लुभाने के लिए, इसमें कोई दो राय नहीं है।
चलिए अनामिका, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी आम जनता के लिए तो ये सब चीजें मेट्रो कॉरिडोर या फिर बाईपास जो है वो अभी तो नहीं खुलेगा, लेकिन हाँ ये तय है क्योंकि इलेक्शंस आने वाले हैं तो तोहफों की बौछार जो है वो सीएम अखिलेश यादव किसी मामले में चूकना नहीं चाहते। और आज उत्तर प्रदेश में ऐसे लोगों को सम्मानित किया जाएगा जिन्होंने गांव कनेक्शन प्रोग्राम में बेहतरीन काम किया है। बेहतर काम करने वालों को मुख्यमंत्री अखिलेश यादव सम्मानित करेंगे। कार्यक्रम आज दो बजे इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में होगा। यूपी विधानसभा चुनाव से ठीक पहले सीएम अखिलेश यादव ने सरकारी कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग का फायदा देने का ऐलान कर दिया है। कैबिनेट की बैठक में सातवें पे कमीशन को लागू करने के लिए बनाई गई कमेटी की सिफारिशों को मंजूरी दे दी गई। इसके लागू होने के साथ ही सरकारी कर्मचारियों की सैलरी में 15-20 प्रतिशत का इजाफा हो सकता है और इससे सरकारी खजाने पर 1000 करोड़ का अलग से भार आयोग भार आएगा। हालांकि अखिलेश सरकार ने मानसून सत्र में अनुपूरक बजट के जरिए इस राशि का इंतजाम कर लिया है।
चुनाव से ठीक पहले अखिलेश सरकार का मास्टर स्ट्रोक सामने आया है। अखिलेश सरकार ने सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों को मंजूरी देते हुए 1 जनवरी से इसका लाभ सरकारी कर्मचारियों को देने का फैसला किया।
इसे मास्टर स्ट्रोक इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इस एक फैसले से सीधे सीधे 22 लाख कर्मचारी और करीब 6 लाख पेंशन धारकों और उनके परिवारों को फ़ायदा पहुंचेगा।
लाखों लाख लोगों को, कर्मचारियों को फायदा होने जा रहा है। आने वाले महीनों में उन्हें फायदा पहुंचेगा। तमाम लोग जिनको सरकार ने लाभ पहुँचाया वो बहुमत की सरकार समाजवादियों की बनाएगी, जिससे निरंतर इसी तरह का लाभ जनता को, कर्मचारियों को पहुंचाते रहेंगे।
मुख्यमंत्री के इस फैसले के कई सियासी मायने भी निकाले जा रहे हैं।
देखिए, अखिलेश यादव की सरकार की गुंडई से उत्तर प्रदेश के लोग निजात चाहते हैं। अपराध, भ्रष्टाचार का बोलबाला है और अपराधियों के हौसले इतने बड़े हुए हैं कि बहन बेटियों का स्कूल जाना भी दूभर हो गया है। अखिलेश यादव जी ने दोनों हाथों से सूबे को लूटने का काम किया है। अब वो किसी को क्या देते हैं महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि अखिलेश यादव जी की विदाई अब तय है।
और सातवां वेतन आयोग की सिफारिशों को लागू करके उन्होंने कर्मचारियों को कहीं न कहीं ये संदेश देने की कोशिश की है कि वर्तमान समाजवादी पार्टी की सरकार उनकी हितैषी है, जो कि एक बहुत ही खतरनाक ट्रेंड है।
ये सारे फैसले केवल इसलिए किए जा रहे हैं क्योंकि ये पॉलिटिकल गिमिक है। ये लोगों को बुद्धू बनाने की एक कोशिश है। असल में उत्तर प्रदेश के अंदर आर्थिक तौर पर जनता परेशान है।
विधानसभा चुनाव के लिए तैयारी में जुटी समाजवादी पार्टी सरकार जनता को सौगात देने के मामले में तेज़ी से आगे बढ़ रही है। हाल ही में मुख्यमंत्री ने लखनऊ मेट्रो के ट्रायल रन का शुभारंभ, लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे का लोकार्पण सहित कई लोक लुभावन योजनाओं की शुरुआत की, जिससे साफ़ ज़ाहिर होता है कि सपा सरकार विकास के मुद्दे पर अपना दावा मज़बूत कर रही है। दूसरी ओर बीजेपी सर्जिकल स्ट्राइक और नोटबंदी के लाभ गिनवाने में मशगूल है। हालाँकि नोटबंदी के बाद मची अफरा तफरी से भगवा खेमे को कुछ नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। ऐसे में यह देखना दिलचस्प होगा कि अखिलेश के मास्टर स्ट्रोक से उनकी किस्मत चमकेगी या नहीं। अभिषेक पांडे, एपीएन, लखनऊ।
पंजाब चुनावों से पहले आम आदमी पार्टी को बड़ा झटका लगा है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की सदस्य समेत तीन बड़े नेताओं ने पार्टी छोड़ दी है। मंगलवार को पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी समिति की सदस्य यामिनी गोमर ने प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। गोमर ने आपको पंजाबी और दलित विरोधी करार दिया और कहा कि इसके वरिष्ठ नेता सबसे चालाक है। गोमर ने आरोप लगाया कि विधानसभा चुनावों के कई टिकट भ्रष्टों, अपराधियों और चरित्रहीन लोगों को बेच दिए गए हैं। गोमर के साथ दो और आप नेताओं ने भी ऐसे ही आरोप लगाते हुए पार्टी छोड़ दी है। गौर करने वाली बात यह है कि आम आदमी पार्टी पंजाब में सत्ता के सपने देख रही है और उसके लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। पार्टी प्रमुख अरविंद केजरीवाल ने किसी दलित को राज्य का उप मुख्यमंत्री बनाने जाने का भी ऐलान कर रखा है।
और पंजाब में सियासी पारा उफान पर है। चुनावी आहट के बीच केजरीवाल दिल्ली की तर्ज पर पंजाब में भी झाड़ू फेरने की कवायद में जुटे हुए हैं। केजरीवाल के सात दिवसीय पंजाब दौरे में आज छठा दिन है। आज आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल अमृतसर में रैली करेंगे। माना जा रहा है कि केजरीवाल आज अकाली उम्मीदवार विक्रम सिंह को, विक्रम सिंह के खिलाफ उम्मीदवार का ऐलान कर सकते हैं। पंजाब दौरे पर केजरीवाल अकाली दल के खिलाफ जमकर निशाना साध रहे हैं और सतलुज यमुना लिंक समेत तमाम मुद्दों पर बादल सरकार को फेल करार दे रहे हैं। आम आदमी पार्टी के पक्ष में लोगों को साथ देने की अपील कर रहे हैं। और कोलकाता की एक फैक्ट्री में आग लगने की वजह से लाखों रुपए का माल जो है वो खाक हो गया। ये आग पश्चिम बंगाल के हावड़ा जिले में एक प्लास्टिक फैक्ट्री में लगी। देखते ही देखते पूरी फैक्ट्री को आग ने अपने काबू में कर लिया। आग पर काबू पाने के लिए दमकल की कई गाड़ियों को बड़ी मशक्कत करनी पड़ी। अभी आग लगने के कारणों का फिलहाल पता नहीं चला है। फैक्ट्री में लगी आग में लाखों लोगों, लाखों रुपए का माल जलकर खाक हो गया है। वहीं इसमें किसी के हताहत होने की फिलहाल तो कोई खबर नहीं है। और दिसंबर में अभी कंपकपी छुड़ा देने वाली ठंड तो नहीं आई है, लेकिन कोहरे के असर से लोगों का रेल सफर लंबा हो गया है। कोहरे के कारण 90 ट्रेनें देरी से चल रही हैं। बहुत ज्यादा लेट होने वाली चार गाड़ियां कैंसिल कर दी गई हैं। इस कारण पैसेंजर्स को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। उनकी सुविधा और ट्रेनों की पूछताछ के लिए रेलवे हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। ये number zero five two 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 three four six one zero है और इसके अलावा शून्य पाँच दो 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 तीन चार छह दो शून्य है। वहीं एमएसटी वाले यात्रियों और स्टूडेंट्स के लिए हर ट्रेन में चढ़ने की परमिशन दी गई है। उन्हें सुपरफास्ट ट्रेन में चढ़ने के लिए अलग से सुपरफास्ट चार्ज का टिकट लेना होगा। और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर यात्रियों से बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल सिंह ने और जाना कि उन्हें किस तरह की समस्याओं से दो चार होना पड़ रहा है।
कोहरे के कारण 90 से ज्यादा ट्रेनें लेट हैं और जनता जो है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के अंदर पैसेंजर यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं मेरे पीछे बिल्कुल जो है यहाँ पर बैठे हुए हैं। छः छः घंटे, सात सात घंटे से ये लोग बैठे हुए हैं अपनी ट्रेन में सफर करने के लिए। हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। पूर्वा ट्रेन से कुछ लोग जो है यात्री जो है जाने वाले थे। कितने समय से आप इंतजार कर रहे हैं? कितना घंटा लेट है आपकी ट्रेन?
सर साढ़े तीन घंटा लेट चल रही है मेरी ट्रेन।
कहाँ से कहाँ तक जाना है आपको?
सर मुझे नई दिल्ली से कोडरमा तक जाना है, झारखंड।
कितने घंटा लेट है आपकी ट्रेन?
अभी तक तो छः घंटे के आसपास लेट है। आ, इसके टाइम था चार बज के पचपन मिनट पे और अभी ग्यारह बजे का टाइम दे रखा है।
स्टेशन पे बैठे हुए कितना समय हो गया आपको?
मैं यहाँ पे राइट टाइम पे पहुँच गया था। यहाँ पहुँच गया था तीन बज के पच्चीस मिनट पे पहुँच गया था यहाँ पे और अभी तकरीबन साढ़े आठ हो गया।
तो लगभग चार घंटे के आसपास मैं यहाँ बैठे हुआ हूँ।
भाई साहब, आप कितनी देर से यहाँ पर मौजूद हैं और किस तरह की व्यवस्था आपको दिख रही है रेलवे विभाग की तरफ से?
व्यवस्था नहीं अभी तक पता नहीं चला कि प्लेटफॉर्म में कब ये ट्रेन आएगी मेरी अभी तक तो पता कुछ नहीं चला।
कौन सी ट्रेन से आप जाने वाले थे?
मुझे रांची जाना है गरीब रथ से अभी तक मुझे कुछ पता नहीं है कि कहाँ आएगी कब आएगी।
कितने बजे की रेल थी और अब क्या लग रहा है आपको कितने बजे तक आएगी?
चार बजे के ये रेल थी अब ये तो अभी हमको कभी तक कंफर्म नहीं हुआ।
रात हो चुकी है, शाम चार बजे की आपकी रेल थी और अब तक आई नहीं है, और आप क्या लग रहा है आपको? अपने प्रशासन से जाके बात करने की कोशिश की?
अभी तो देखते हैं फिर पर जाके बात करेंगे फिर। हम लोग कुली से पूछ रहे हैं सबसे पूछ रहे हैं तो बोल रहे हैं किसी को नहीं कुछ कुछ नहीं पता है। अभी तक अनाउंसमेंट भी नहीं हुआ कि कब आएगी कब आएगी कुछ पता नहीं।
आप कौन सी ट्रेन से सफर करने जा रहे हैं और कितने घंटा लेट है आपकी ट्रेन?
गरीब रथ।
कितने घंटा लेट है आपकी ट्रेन?
अभी तो आई नहीं है और टाइमिंग थी उसकी चार बजे शाम की और अभी तक आई ही नहीं है। ग्यारह बजे का अनाउंसमेंट किया जा रहा है।
अभी रात हो चुकी है, शाम के चार बजे से आप जो है इंतजार कर रहे थे और अभी तक जो है आई नहीं है, तो कितने घंटे आपको स्टेशन पे बैठे हुए हो चुके हैं?
तीन बजे से पाँच घंटे तो हो गए हैं। पाँच पाँच घंटे।
हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे कुछ महिलाओं से। मैडम, आप कितने बजे से यहाँ पर इंतजार कर रही हैं और कौन सी ट्रेन से जाना है?
पाँच बजे से।
कौन सी रेल से आप जाना है, कहाँ जा रही हैं?
आँय पूर्वा से।
कितने घंटे से आप स्टेशन पे बैठे हैं?
पाँच बजे से।
सात सात आठ आठ घंटे हो गए हैं लोगों को बैठे हुए स्टेशन पे। यात्री अपना जो है सफर तय नहीं कर पा रहे हैं कोहरे की वजह से। अगर रेलवे प्रशासन की बात की जाती है तो प्रशासन की तरफ से ये बातें जरूर सामने आ रही हैं कि विद्यार्थियों के लिए और पास वाले लोगों के लिए छूट दी गई है, वे किसी भी ट्रेन के अंदर बैठकर जो है सफर कर सकते हैं, लेकिन अगर एक्सप्रेस का इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर उनको अधिक शुल्क देना पड़ेगा, अलग जो अलग से पैसे देने पड़ेंगे। लेकिन अगर बात की जाती है रेलवे स्टेशन की, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की, तो यहाँ पर लगातार जो है लोग परेशान हो रहे हैं। छः छः घंटा जो है यात्री अपना स्टेशन पे ही गुजार दे रहे हैं। लेकिन अगर प्रशासन की बात की जाती है, रेलवे प्रशासन से बात की जाती है, तो इनकी सुध लेने वाला अब तक भी यहाँ पर कोई नहीं है। इसके चलते चार रेलों को और रद्द भी किया गया है जो कि देरी से चल रही थी। कैमरा पर्सन संदीप के साथ अनिल सिंह, एपीएन दिल्ली।
और इधर यूपी में भी कोहरे और सर्द हवाओं ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। वाराणसी में आज सुबह से कोहरे की वजह से सड़कों पर विजिबिलिटी काफी कम हो गई है, जिसकी वजह से गाड़ियां काफी धीमी रफ्तार से चल रही हैं। ठंड से बचने के लिए लोगों को अलाव का सहारा लेना पड़ रहा है। और इधर फैजाबाद में भी ट्रेन यातायात पर कोहरे का खासा असर देखने को मिला है। यहां से गुजरने वाली ट्रेनें अधिकतर लेट चल रही हैं और इसकी वजह से लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
बात उत्तराखंड की करेंगे तो उत्तराखंड में भी ठंड का असर देखा जा रहा है। यहाँ की विजिबिलिटी कम होने की वजह से सड़कों पर गाड़ियाँ धीमी रफ्तार में चल रही हैं। ऐसे में आम लोगों की परेशानियाँ काफी बढ़ गई हैं। ठंड की वजह से रोजमर्रा के कामकाज पर भी असर पड़ रहा है।
काफ़ी ठंड हो रहा है, हाथ पाँव में काफ़ी गलन है और छोटे तबके का जीना मुश्किल हो रहा है और दूसरा सूरज कब तक आता है पता नहीं है।
स्कूल ये कर सकता है कि थोड़ा सा ड्यूरेशन कम कर सकता है। मॉर्निंग में स्कूल आवर्स थोड़े बढ़ाए जा सकते हैं और पर छुट्टी के वक्त भी थोड़ा टाइम कम ही करना पड़ेगा, पर इससे यह है कि पढ़ाई बहुत इफेक्ट होती है।
सर बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, अंधेरा हो गया है दिन में ही, सुबह सुबह ही अंधेरा हो गया है, दिखाई नहीं दे रहा, बिल्कुल थोड़ा सा भी नहीं दिख रहा है।
और उत्तराखंड प्रदेश सरकार आचार संहिता लागू होने से पहले प्रदेशवासियों को मेट्रो ट्रेन की सौगात दे सकती है। प्रदेश सरकार ने दून ऋषिकेश हरिद्वार के बीच लाइट रेल ट्रांसपोर्ट सिस्टम विकसित करने के मकसद से मोनो रेल चलाने का फैसला किया है। और बात करते हैं, हमारे संवाददाता लाइव जुड़ चुके हैं इस वक्त हमारे साथ रवि के वैश्य। रवि, इस खबर पर डिटेल में थोड़ा बताइए, क्या कुछ सरकार दे रही है तोहफा आम जनता को?
चुनाव से पहले रावत सरकार राज्यवासियों को, उत्तराखंड वासियों को एक बड़ा तोहफा दे सकती है। आचार संहिता लगने से पहले ये तोहफा दिया जा सकता है और ये खास तोहफा है मेट्रो यानी मोनो रेल का, जो जो एक लाइट रेलवे सिस्टम है उसको विकसित करने के मकसद से मोनो रेल चलाने का एक प्रस्ताव राज्य सरकार ने बनाया है, जिसे डीएमआरसी यानी कि दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के साथ बातचीत करके तैयार किया गया है। और डीएमआरसी के साथ जो एक बातचीत हुई है उसमें ये तय किया गया है कि किस तरीके से इस पूरे मोनो जो रेल है उसको कैसे सिस्टम को विकसित किया जाएगा और इनको रिपोर्ट बनाने को कहा गया था डीएमआरसी के लिए। डीएमआरसी ने इसमें पूरी रिपोर्ट बनाकर राज्य सरकार को भेजी है और करीब आठ करोड़ का बजट बनाकर इनको दिया है राज्य सरकार, रावत सरकार को। तो पहली किस्त के रूप में जो जब काम शुरू करेगा डीएमआरसी यहाँ पे मोनो रेल चलाने के लिए दून, हरिद्वार और ऋषिकेश के बीच में ये मोनो रेल चलाई जाएगी और इसके लिए पहली किस्त के रूप में राज्य सरकार डीएमआरसी को करीब ढाई करोड़ रुपए का भुगतान करेगी। इसके बाद डीएमआरसी पूरी तरीके से काम करना शुरू करेगी और डीएमआरसी ना सिर्फ डीपीआर बनाएगी इस पूरे प्रोजेक्ट का, बल्कि इसका पूरा जो भी प्रारंभिक दौर में जो एक प्रोजेक्ट होगा उसको संभालेगी। लेकिन इससे पहले एक बड़ा बड़ी जो अड़चन है वो दून, हरिद्वार और ऋषिकेश क्षेत्र को मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र घोषित करना बहुत जरूरी है।
हम्म।
यानी कि मेट्रो लाने से पहले इन तीनों इलाकों को मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र घोषित किया जाएगा।
जी।
इसके बाद ही ये मेट्रो।
चलिए रवि, आप बने रहिए हमारे साथ। तो राज्य सरकार जो है अपने वासियों को तोहफा दे सकती है, मोनोरेल का उद्घाटन कर सकती है और देहरादून में ट्रैफिक जाम की समस्या से शहरवासियों को निजात दिलाने के लिए मानवाधिकार आयोग ने सख्त संज्ञान लेते हुए प्रदेश सरकार को कई निर्देश दिए हैं। आयोग ने कहा है कि रैलियाँ आदि जैसे प्रोग्राम को परेड ग्राउंड को इर्द गिर्द करने की अनुमति दी जाए, जिससे प्रदेश की ट्रैफिक व्यवस्था सुचारू रूप से चल सके। और एक बार फिर से हमारे संवाददाता रवि के वैश्य का रुख करते हैं। जी रवि, आपसे तमाम खबर पर अपडेट लेंगे।
देखिए, आए दिन जाम देहरादून में लगा रहता है, उत्तराखंड की राजधानी है देहरादून। यहाँ आए दिन लगने वाले जाम को लेकर मानवाधिकार आयोग ने सख्ती से राज्य सरकार के सामने पेश आई है। सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से यहाँ पे 16 साल पहले जो उत्तराखंड राज्य का निर्माण हुआ था, यहाँ के अधिकांश जो शहर थे बहुत ही नॉर्मल स्थिति में जहाँ की सड़कें होती थी उन पर प्रेशर होता था, जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम था। लेकिन जैसे ही उत्तराखंड राज्य का निर्माण हुआ, शहर पर जो ट्रैफिक सिस्टम है उसका दबाव बढ़ने लगा और धीरे धीरे जहाँ जो टू लेन होता है, बेसिकली इसके मानक होते हैं सड़क पे दबाव के, जो टू लेन होता है उस पर तीन हज़ार से लेकर पैंतीस सौ का प्रेशर बेसिकली वो सड़कें झेल सकती हैं। लेकिन हरिद्वार, ऋषिकेश और देहरादून की जो सड़कें हैं वो पाँच हज़ार प्रेशर जो दबाव है सड़कों पे वो पाँच हज़ार का आंकड़ा भी पार कर चुका है। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से यातायात व्यवस्था प्रभावित हो रही है इन सड़कों पर, ट्रैफिक जो सिस्टम है और टू लेन है, जबकि पाँच हज़ार का जो प्रेशर होता है उसमें फोर लेन जो होता है।
हम्म। जी। चलिए रवि, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं। महाराष्ट्र में नगरपालिका चुनाव के दूसरे चरण का मतदान कल होगा। दूसरे चरण में लातूर और पुणे जिले की चौदह नगरपालिकाओं की 324 सीटों के लिए 1326 उम्मीदवार मैदान में हैं। इसी तरह से चौदह नगरपालिकाओं के नगराध्यक्ष पद के लिए 106 प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। सुबह साढ़े सात बजे से शाम साढ़े पांच बजे तक होगा और मतगणना अगले दिन होगी। गौरतलब है कि पहले चरण में महाराष्ट्र के 25 जिलों में एक सौ सैंतालीस नगरपालिका परिषदों और 17 नगर पंचायतों के चुनाव 27 नवंबर को हुए थे, जिनमें सत्ताधारी बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। और इसी खबर पर लाइव जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता दिवाकर, उनसे ज्यादा जानकारी लेते हैं। दिवाकर, आपसे जानना चाहेंगे, अब इस पूरी खबर पर आपसे अपडेट लेना चाहेंगे दिवाकर।
देखिए, आज जो चौदह नगर पालिकाओं की 324 सीटों पर चुनाव हो रहे हैं, वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो साख दांव पर है वो विपक्ष की है, क्योंकि पहले चरण के चुनाव में जिस तरह से विपक्ष के हाथ में हार लगी थी और ऐसे में विपक्ष ये नहीं चाहेगा कि इस चरण में भी उस तरह के हार हार हाथ लगे, क्योंकि आने वाले समय में सबसे महत्वपूर्ण जो है वो बीएमसी का चुनाव है जो मुंबई में होना है। क्यों दूसरी तरफ जो बीजेपी है, पहले चरण में जिस तरह से बीजेपी को सफलता मिली थी, उसको देखते हुए बीजेपी कोई भी ढील नहीं देना चाहती और खुद महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने इन नगर पालिका चुनावों के प्रचार की ज़िम्मेदारी उठा रखी है। तो कहीं ना कहीं पहले चरण में जिस तरह से बीजेपी को ज़बरदस्त बाजी सफलता हाथ लगी थी, उससे जो है बीजेपी पूरी तरह से उत्साहित थी और दूसरे चरण में जिस तरह से तेज़ी के साथ प्रचार किया है उन्होंने, ऐसे में देखने वाली बात होगी कि दूसरे चरण में भी क्या वैसी सफलता मिलती है जैसे पहले चरण में मिली थी। हाँ ज़रूर तीन जो 324 सीटें हैं पुणे और लातूर जो नगर पालिकाओं में, चाहे वो बारामती का हो या फिर
जी जी दिवाकर, आप बने रहिए हमारे साथ। अगली खबर पर चलते हैं। मुंबई की खबर है। मुंबई के रेलवे स्टेशन कैशलेस की ओर बढ़ रहे हैं। नोटबंदी के बाद रेल यात्रियों को सुविधा प्रदान करने के लिए मध्य और पश्चिम रेलवे टिकट काउंटर्स पर रेलवे स्वैप कार्ड मशीन और माइक्रो एटीएम मशीन लगाई जा रही है। अब यात्री टिकट खरीदते समय नकदी ले जाने की बजाय डेबिट या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए ही भुगतान कर सकते हैं। इस सुविधा के बाद यात्रियों को टिकट और सीज़न टिकट खरीदते समय छुट्टे पैसों के झंझट से निजात मिलेगा। फ़िलहाल अभी ये सुविधा यात्री आरक्षण प्रणाली काउंटर्स पर उपलब्ध है और जल्द ही ये अनारक्षित टिकट प्रणाली पर भी उपलब्ध हो जाएगी। और एक बार फिर से रुख करते हैं दिवाकर का, हमारे संवाददाता हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। दिवाकर, कितनी सुविधा हो जाएगी आम नागरिक को इससे और क्या आम लोग जो है वो इस तरह की टेक्नोलॉजी से दो चार होने को तैयार है?
देखिए, जब से नोटबंदी चालू हुई है, मोदी सरकार ने जब से नोटबंदी का जो फैसला लिया है, उसके बाद से रेलवे जो है लगा कैश में, कैशलेस जो स्कीम है उसमें जुड़ने का एक और कदम आगे बढ़ा है, क्योंकि रेलवे एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर है जहां पे डेली लगभग दो से ढाई मिलियन लोग सफ़र करते हैं। और ऐसे में जिस तरह से नोटबंदी के बाद छुट्टे की किल्लत हो रही थी, साथ ही साथ छुट्टे की किल्लत के चलते जो है काउंटरों पर मारपीट की घटनाएं सामने आ रही थी, उसको देखते हुए कहीं ना कहीं एक अच्छा फैसला लिया गया है। और जो मशीनें लगाई गई हैं, अभी सेंट्रल रेलवे की बात करें तो वहाँ के इकतालीस स्टेशनों पर मशीनें लगा दी गई हैं और साथ ही साथ जो पश्चिम रेलवे है वहाँ पर तीन चार स्टेशनों पर लगा दी गई हैं। और आने वाले समय में जो सेंट्रल रेलवे का लक्ष्य है कि सौ स्टेशनों पर कम से कम ये मशीनें लगाई जाएंगी और उसी उसी तरह पश्चिम रेलवे पर जो है इकतालीस जगहों पर मशीनें लगाई जाएंगी। लेकिन जिस तरह से कैशलेस के, के योजना में सरकार की जो योजना है उसके तहत रेलवे ने जो ये फैसला किया है, कहीं ना कहीं एक महत्वपूर्ण फैसला है, क्योंकि जिस तरह से लोगों की भीड़ काउंटरों पर लगती है, छुट्टों की किल्लत आती है और छुट्टे ना मिलने के चलते लोगों को अलग से लाइन लगानी पड़ती है।
जी जी चलिए दिवाकर, बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए। और अब मुंबई के बाद रुख करते हैं झारखंड का। झारखंड की क्या अहम खबर है इसे जानने के लिए सीधे रुख करेंगे रांची में मौजूद हमारे संवाददाता ज्ञान रंजन का। ज्ञान रंजन, आज कौन कौन सी अहम खबरें हैं झारखंड की?
जी, झारखंड की खबरों की बात करें तो झारखंड कैबिनेट की बैठक आज होने वाली है। मुख्यमंत्री रघुवर दास की अध्यक्षता में होने वाले इस बैठक में कई अहम फैसले लिए जाएँगे जो राज्य हित से जुड़े हुए होंगे। योजनाओं के कार्यान्वयन को तेजी में लाने पर विचार किया जाएगा, खास करके वैसी योजनाएँ जो बरसात के दिनों में नहीं हो पाती थी, वैसी योजनाओं पर राज्य सरकार अपना निर्णय लेगी। और इस संबंध में ये जान, जानकारी दे दूँ कि लगातार जिस तरह से राज्य सरकार कैबिनेट की बैठक करके कई अहम फैसले ले रही है, उसी कड़ी में जो जानकारी मिल रही है और उसके हिसाब से चालू वित्तीय वर्ष का आखिरी तीन महीना बचा हुआ है और राज्य सरकार की ये मंशा है कि तेजी के साथ जो योजनाएँ हैं, जो बजट में प्रावधान किए गए हैं योजनाओं की, उन योजनाओं को तेजी के साथ का अमली जामा पहनाया जाए। और इसी कड़ी में आज भी कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए जा सकते हैं, खास करके सड़क से जुड़े हुए मामले, क्योंकि अब तक जो देखा गया है चालू वित्तीय वर्ष के नौ महीने में महज पैंतालीस फीसदी राशि ही खर्च हो पाई है। तो सरकार के सामने ये भी चुनौती है कि तीन महीने में वो किस तरह से योजनाओं की राशि को खर्च करती है और इसी कड़ी में कई महत्वपूर्ण योजनाओं पर आज कैबिनेट की मुहर लग सकती है। दूसरी बड़ी खबर की अगर हम बात करते हैं तो पीएलएफआई नक्सली संगठन ने सीएनटी और एसपीटी एक्ट में के संशोधन के विरोध में झारखंड बंद का ऐलान किया है।
जी। जी।
हालाँकि शहरी क्षेत्रों में तो पीएलएफआई के बंद का वैसा कोई खासा असर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन सिमडेगा, गुमला।
जी। जी, चलिए ज्ञान रंजन, आपका बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए और झारखंड की खबरों से हमें रूबरू कराने के लिए। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बॉलीवुड की। जी हाँ, बॉलीवुड के शोमैन राज कपूर का जन्मदिन है। राज कपूर ने 10 साल की उम्र से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की। राज कपूर ने 17 साल की उम्र में रंजीत मूवी कॉम और Bombay talkies film production company में स्पॉट बॉय का काम शुरू किया था। फिर वो अभिनेता और निर्माता निर्देशक बन गए। राज कपूर को अभिनय पिता पृथ्वीराज कपूर से विरासत में मिला है। 14 दिसंबर 1924 को पेशावर के जन्मे राज कपूर की स्कूली शिक्षा कोलकाता में हुई थी। वैसे पढ़ाई में उनका मन कभी नहीं लगा और 10वीं कक्षा की पढ़ाई पूरी होने से पहले ही उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी। राज कपूर को मनोरंजन जगत में उनके अपूर्व योगदान के लिए 1971 में पद्म भूषण से विभूषित किया गया। साल उन्नीस सौ सतासी में उन्हें सिनेमा के सर्वोच्च सम्मान दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 1960 में फिल्म अनाड़ी और उन्नीस सौ बासठ में जिस देश में गंगा बहती है के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार दिया गया। 1965 में संगम, 1970 में मेरा नाम जोकर और उन्नीस सौ तिरासी में प्रेम रोग के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का फिल्मफेयर पुरस्कार दिया गया था। फिल्मों के साथ राज कपूर का नाम जब भी लिया जाता है तो नरगिस का नाम जहन में एक एकदम से आ जाता है। इनकी जोड़ी उस दौर की सबसे खूबसूरत जोड़ी मानी जाती थी। राज कपूर और नरगिस की प्रेम कहानी भी किसी फिल्म से कम नहीं है। शादीशुदा राज कपूर की जिंदगी में नरगिस अचानक आई थी और उनकी प्रेम कहानी बॉलीवुड के इतिहास में दर्ज हो गई।
तो राज कपूर की ऐसी कुछ और भी अनसुनी कहानियां हैं जिन्हें आज आप शाम छह बजे राज कपूर पर एक खास कार्यक्रम के जरिए देख सकते हैं और इस खास पेशकश को देखना बिल्कुल ना भूलिएगा। छह बजे आवारा हूं आसमान का तारा हूं।
की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है।